फ्रेंड, वैसे तो आपने वीडियो का थंबनेल देख के आइडिया लगा ही लिया होगा कि आज की इस वीडियो किस मैटर पे रहने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि एक Fresher स्टूडेंट को अकाउंट सीखने की शुरुआत कौन से accountingsoftware के साथ करनी चाहिए। फ्रेंड्स, मैं मोहन सुथार smartcomputersraisinghnagar से स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल smartaccountingrsnr में। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि छोटी कंपनियों से लेकर बड़ी-बड़ी कंपनियों में कौन-कौन से accountingsoftware यूज किए जाते हैं और आपको कौन सा accountingsoftware पहले सीखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करना ताकि इस वीडियो का फायदा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल सके। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आपको रियल बिजनेस की प्रैक्टिकल अकाउंटिंग कैसे मेंटेन की जाती है ये आज प्रैक्टिकल तरीके से ही सिखाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं किसी भी accountingsoftware की कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा या फिर किसी भी accountingsoftware के बारे में ये नहीं बता रहा कि ये accountingsoftware बेकार है। मैं केवल मेरा प्रैक्टिकल अकाउंटिंग एक्सपीरियंस है वही आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मैनुअल अकाउंट्स में अच्छा और प्रैक्टिकली नॉलेज रखते हो तो आप कोई भी accountingsoftware सीख सकते हो, आपको कोई भी परेशानी आने वाली नहीं है। अगर कोई फ्रेंड्स अकाउंट की शुरुआत करने जा रहा है तो मेरा मानना यही है, यानी कि मेरा अकाउंटिंग का एक्सपीरियंस यही कहता है भी आपको कोई भी accountingsoftware सीखने से पहले या accountingsoftware सीखने के साथ-साथ आपको बिजनेस के रियल वाउचर से जर्नल एंट्रियां जरूर बनानी चाहिए। यानी कि आपको मैनुअल अकाउंटिंग की प्रैक्टिस आपको साथ के साथ जरूर करनी चाहिए ताकि आपको कोई भी accountingsoftware में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें भी सबसे ज़्यादा accountingsoftware कौन से यूज होते हैं, अगर हम बात करें हमारे बिजनेस के ट्रेडिंग, मैन्युफैक्चरिंग या सर्विसेज बिजनेस की, तो सबसे ज़्यादा यानी कि हमारे राजस्थान की अगर बात करें या श्री गंगानगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो मोस्टली TALLY.ERP9 accounting software या बीजी जैसे accountingsoftware ही यूज किए जाते हैं, जिनका ट्रेडिंग, मैन्युफैक्चरिंग या सर्विसेज का बिजनेस है। अगर किसी भी बिजनेसमैन का ट्रेडिंग प्लस कमीशन एजेंट्स का दोनों का कंबाइंड बिजनेस है, यानी कि वो उसमें गुड्स को सेल परचेज भी करता है और उसका कमीशन एजेंट्स का भी वर्क है। कमीशन एजेंट्स मतलब यानी कि जो नई धान मंडी के अंदर जिन्स जो परचेज जो सेल होती है, मस्टर्ड, ग्राम, स्वीट वगैरह, वो कमीशन एजेंट्स का वर्क होता है। तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जो यूज होते हैं accountingsoftware वो Marg.ERP9 प्लस या फैटेक्स जैसे accountingsoftware यूज होते हैं। हम मार्ग या फैटेक्स को केवल ट्रेडिंग के बिजनेस में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जिसका कंबाइंड बिजनेस होता है ट्रेडिंग या कमीशन का एक ही कंपनी में, तो वो सबसे ज़्यादा मार्ग या फैटेक्स सॉफ्टवेयर ही यूज करते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें भी एक Fresher स्टूडेंट को कौन सा accountingsoftware सीखना चाहिए, तो मेरा मानना यही है भी शुरुआत उसको TallyERP9 accountingsoftware के साथ ही करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन है ये भी हमें Tally क्यों सीखनी चाहिए, बिजी, फैटेक्स, मार्ग या अदर कोई भी accountingsoftware क्यों नहीं सीखना चाहिए। वैसे तो इस वर्ल्ड में बहुत सारे accountingsoftware है, बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन भी होते हैं जिन्होंने अपने बिजनेस में अपने ज़रूरत के अनुसार accountingsoftware को डिज़ाइन करवाया होता है। लेकिन लगभग सभी जो भी accountingsoftware होता है, जो इंटरनल जो इनका इंटरफेस होता है अकाउंटिंग वाउचर करने का, वो 99% सभी का इक्वल ही होता है। यानी कि जो रिपोर्ट्स हमें अकाउंटिंग या टैक्सेशन संबंधित रिपोर्ट चाहिए वो हर एक accountingsoftware आपको पूरा करके देगा। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं भी हमें Tally क्यों सीखनी चाहिए, अदर सॉफ्टवेयर क्यों नहीं सीखना चाहिए। तो ये भी आज आपको मैं प्रैक्टिकल तरीके से बता देता हूँ, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। फ्रेंड्स, जब हम TallyERP9 accountingsoftware में कंपनी क्रिएट करते हैं तो Tally accountingsoftware केवल हमें दो ही लेजर ऑटोमेटिकली क्रिएट करके देता है। अब वो कौन कौन से होते हैं वो देख लेते हैं। तो अकाउंट्स की रिपोर्ट देखने के लिए सबसे पहले हम Tally के होम पेज यानी कि गेटवे ऑफ Tally के रिपोर्ट्स मेन्यू के डिस्प्ले ऑप्शन पर हम एंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद अकाउंट्स बुक पर, उसके बाद लेजर्स पर। तो लिस्ट ऑफ लेजर में आपको केवल दो ही अकाउंट शो होंगे, कैश और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, यानी कि केवल ये दो ही लेजर है। बाकी जितने भी हमारी बुक्स के अंदर जितने भी लेजर है वो सारे हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। अगर यही बात करें बिजी accountingsoftware की, तो अगर आप बिजी accountingsoftware में जब आप कंपनी क्रिएट करोगे तो कंपनी क्रिएट करते ही बिजी accountingsoftware आपको जो एक बिजनेस में रूटीन में जो एक्सपेंसेस के खर्चे हैं या C G S T, I G S T, S G S T या मतलब सेल और परचेज के जो लेजर होते हैं जो हमें बनाने कंपलसरी भी होते हैं, वो लेजर ऑटोमेटिकली क्रिएट करके दे देता है। अगर हम यही एग्जांपल आपको एक मार्ग accountingsoftware का दिखाऊं तो मार्ग accountingsoftware भी इसी तरीके के लेजर क्रिएट कर देता है। जैसे ये बैंक चार्जेस वगैरह हो गया, डिस्काउंट्स के लेजर हो गया, सैलरी के एक्सपेंसेस जो हमें रूटीन के अंदर जो लेजर हमें क्रिएट करनी होते हैं उसके लेजर ऑलरेडी कुछ बहुत सारे ऐसे वर्ल्ड लेवल के जो सॉफ्टवेयर होते हैं जो क्रिएट कर देते हैं। तो सबसे ज़्यादा अब आप इस चीज़ में कंफ्यूज होंगे भी हमें Tally में तो लेजर क्रिएट करने पड़ते हैं और बिजी या अदर accountingsoftware में हमें बिल्कुल रेडीमेड तैयार मिलते हैं अकाउंट्स। तो हमें तो बिजी या मार्ग जैसे accountingsoftware सीखना चाहिए, हमें Tally क्यों सीखें, हम क्यों लेजर क्रिएट करें। तो अगर आपको कोई भी accountingsoftware ledger automatically create करके दे देता है जो हमें ज़रूरत होती है, तो इसका फ़ायदा केवल अगर आप अकाउंट्स में बिल्कुल परफेक्ट हो, यानी कि आपका मैनुअल अकाउंटिंग बेस बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है और आप फर्स्ट टाइम कंप्यूटर पे आ रहे हो, तो आपके इस टाइप के सॉफ्टवेयर काम के हैं।
अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हो, फर्स्ट टाइम ही आप अकाउंटिंग की शुरुआत कर रहे हो, तो इस टाइप के जो ये लेजर क्रिएट होते हैं accountingsoftware में, तो ये सबसे ज़्यादा आपका डिसएडवांटेज ये रहता है। यानी कि आपको जितने ज़्यादा लेजर आप खुद क्रिएट करोगे अपने accountingsoftware में, तो उतना ही ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। अब मान लीजिए अब बिजी accountingsoftware ने एक ये लेजर क्रिएट कर रखा है, आपको मैं एग्जांपल के लिए बता देता हूँ। ये आ गया आपके सामने, चाहे आप डेप्रिसिएशन ले लो, चाहे आप अर्नेस्ट मनीस का ले लो, चाहे आप एजुकेशन सेस ऑन टीडीएस ले लो। अगर आप अकाउंट्स के बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट हो तो आपको ये पता ही नहीं चलेगा भी डेप्रिसिएशन क्या होता है, फर्नीचर एंड फिक्सर्स क्या होता है, IGST इनपुट क्या होता है, IGST आउटपुट क्या होता है। तो जब तक आप अकाउंट्स की मैनुअली बेस अगर आपका मजबूत होएगा तब तो आपको ये चीज़ें सारी समझ में आ जाएगी। अदरवाइज अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हो तो आप जितने लेज़र अपने हाथों से क्रिएट करोगे, और लेज़र क्रिएट करने के साथ सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका ग्रुप। इस टाइप के जो ग्रुप है भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस क्या चीज़ होती है, सिक्योरिटीज एंड डिपॉजिट क्या चीज़ होती है, एक्सपेंसेस क्या होते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंसेस क्या है, इनडायरेक्ट क्या चीज़ है, फिक्स्ड एसेट क्या चीज़ है, यानी कि करंट एसेट क्या चीज़ है। जब तक आपको इनका नॉलेज नहीं होएगा तब तक आपको कोई भी accountingsoftware अगर लेजर क्रिएट करके दे रहा है तो वो आपका नुकसान है। जितना ज़्यादा आप लेजर अपने हाथों से क्रिएट करोगे और जितना ज़्यादा अपने माइंड से अगर आप इनके ग्रुप सेलेक्ट करोगे तो उतना ही ज़्यादा बेनिफिट आपको ही मिलेगा, एक फ्रेशर स्टूडेंट को ही मिलता है। तो मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है, अगर आप बिल्कुल अकाउंट्स के बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट हो और शुरुआत करने जा रहे हो तो आपको TALLY से करना चाहिए। और TALLY में जितने भी आप मैनुअल अकाउंट्स में लेजर क्रिएट कर रहे हो उतने लेजर आप TALLY.ERP9 में खुद क्रिएट करोगे और उनका सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रहता है ग्रुप सेलेक्ट करने का, आप ग्रुप भी सेलेक्ट करोगे। अब कौन से लेजर का क्या ग्रुप सेलेक्ट करना चाहिए इस पर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को जरूर देख लें और उस वीडियो का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो फ्रेंड्स, accountingsoftware इतना ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है जितना आपका मैनुअल अकाउंटिंग बेस मजबूत होना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर करना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से इसी तरीके की बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से जो भी जानकारी होगी आपको देते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।